शिक्षार्थियों नमस्कार, मैं श्वेता दिवेदी, डीरेट के इस कारिक्रम में आप सभी का स्वागत करते हूं आज हम जिस बिंदू पर बात करेंगे, वह है परियावरण के प्रती बच्चों की समझ और परियावरण और बच्चों की बीच में क्या समबंध है तो आईए शुरू करते हैं, आज की इस चर्चा में जिन मुख्य बिंदूओं को लिया गया है, उसमें पहला है कि हम सबसे पहले परियावरण के अर्थ की बात करेंगे उसके पश्चात जानेंगे कि परियावरण और बच्चों की बीच में क्या समबंध है परियावरण का विद्यार्थी के उपर कैसे और क्या प्रभाव पढ़ता है परियावरण के प्रती बच्चों की समझ क्या होती है और परियावरण के प्रती विद्यार्थी की समझ को सही दिशा में बढ़ाया कैसे जाए तो परियावरण के अर्थ से शुरू करते हैं परियावरण जैसा कि हम जानते हैं दो शब्दों से मिलकर बना है इसमें पहला है परी और दूसरा है आवरण परी का अर्थ है जो चारो और हमारे उपस्थित है और आवरण कोई घेरा या कवच है अगर हम इसके English शब्द को देखें तो environment जो है वो French भासा के एनवाइनर से बना हुआ है और इसका भी अर्थ जो है घेरना या समेटना से है तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि पर्यावरण वह है जो हमें चारू तरब से घेरे हुए है या हमें चारू तरब से अपने बीच में लिये हुए है पर्यावरण के प्रकार की बात करें तो पर्यावरण मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है पहला प्रकृतिक पर्यावरण, दूसरा मानो निर्मित पर्यावरण और तीसरा सामाजिक और सांस्कृतिक पर्यावरण प्रकृतिक पर्यावरण जो है उसमें जो भी प्रकृति से जुड़े चीजें हैं वो सभी आ जाती हैं वह चाहे पहाड हो, नदी हो, वायू हो, जरने हो, पेड़ पौधे हो, जीव हो, वो सभी प्राकृतिक पर्यावरण का भाग हैं। फिर मानो निर्मित पर्यावरण और यहाँ पर मानो निर्मित पर्यावरण से आशे भौतिक पर्यावरण से है। यानि कि मनुष्य द्वारा बनाई गई वो सारी चीजें जिसे हम स्थूल रूप में देखते हैं, वह चाहे बिल्डिंग हो, वह चाहे बांध हो, वह चाहे टेबल, कुड़सी, जो सारी भी चीजें हो, जो मानो द्वारा निर्मित है, मानो निर्मित पर्यावरण में आती है और सामाजिक और सांस्क्रितिक जो पर्यावरण है वह भी मानो निर्मित है पर यह अद्रिश्य है यह भौतिक से ठीक विपरित अद्रिश्य है और इसमें हमारी आस्थाएं, हमारी विश्वास, हमारी परमपराएं, हमारी सांस्क्रितिक जो हमारे विचार हैं यह सबी जो है सामाजिक और सांस्कृतिक परियावरण का भाग है और मनुष्य, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक और तकनीकी क्रिया के द्वारा परियावरण के भौतिक परिवेश में परिवर्तन करता है भौतिक परिवेश को मैनिपुलेट करता है उसमें हेर फेर करता है और इस हेर फेर के माध्यम से सांस्कृतिक परिवेश की रचना करता है अब देखते हैं कि पर्यावरण और बच्चे की बीच में क्या संबंध है जो इस चित्र में देख रहे हैं कि बानलक या जो मनुष्य है वो पर्यावरण के मध्य में है पर्यावरण के बीच में है और पर्यावरण जो है बालक को चारो और से घेरे हुए है और इसको जब चारो और से घेरे हुए है और यह जो बालक है या मनुश्य है वह भी कही न कहीं से पर्यावरण का भाग है तो हम जिस चीज के भाग हैं जो चीज हमारे चारो और है हम उस चीज को जानते हैं, हम उस चीज को समझते हैं, अब हम देखते हैं कि पर्यावरण का विद्यार्थी के उपर किस प्रकार से प्रभाव पढ़ता है, तो बाल्य अवस्था व्यक्ति के विकास की सबसे जटिल अवस्थाओं में से एक है, इस अवस्था में शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, समवेगात्मक और भाशा संबंधी योगेताओं का विकास होता है, यह सब है शारीरिक विकास, उस्पर करते हैं, जैसा हमारा पर्यावरण होता है, उसी की हिसाब से हमारा शारेरिक विकास होता है, वो कही न कही से हमारा सामाजिक सम्वेगा आत्मक विकास जो है उसी हिसाब से होता है हमारे पर्यावरण का हमारे वातावरण का जहां हम रहते हैं उसका प्रभाव हमारे भाशा संबंदी विकास पर भी पढ़ता है तो बाल्या वस्था के अंतरगत ये सभी विकास होते हैं यानि कि बच्चे को उपर परियावरण का स्पष्ट प्रभाव पढ़ता है अगर हम मनोविज्ञान में वैवहारवाद को देखें तो वैवहारवाद व्यक्ति के विकास पर या यह कहें और वो बच्चे के आनुवन शिक्ता के प्रभाव को महत्वहीन करार देते हैं मातरवयवारवादी ही नहीं बलकि अगर हम देखें संग्यानवादी जिसमें कि हम पियाजे को देखें ब्रुनर को देखें तो वह भी कही न कहीं से व्यक्ति के या बालक के विकास पर पर्यावरण के या वातावरण के प्रभाव को मानते हैं अगर हम सामाजिक संग्यानवादीयों को देखें वह भी बालक के विकास पर पर्यावरण के प्रभाव को मानते हैं अगर हम इस क्रम्य वाइगोचकी जो हैं फ्रायड हैं एरिक एरिकसन हैं जॉन बाउलवी हैं यह सब कहीं न कहीं से वातावरण के प्रभाव को महत्व देते हैं और मानते हैं कि बच्चे का जो विकास है वो वातावरण के आधार पर निर्धारित होता है वातावरण से प्र बच्चा इस संसार को होस संभालने के साथ ही देखता है उसको सुनता उसको गुंता उसको समझता है अता प्रति दिन और प्रतिपल के सामना होने वाले पर्यावरण के लिए बच्चे की समझ प्रारंभ से ही होती है बच्चा जब भी विद्याले आता है वह अपने पर्याव परियावरण का ग्यान लेकर आता है अब यहां पर सबसे महत्वपून है कि बच्चे के जो ग्यान को या विद्यार्थी के जो समझ है उसको सही दिशा में कैसे बढ़ाया जाए परियावरण के प्रति उसकी जो भी जानकारी है या जो भी समझ है उसको सही दिशा कैसे दिख जैसा कि रियलिजम में माना जाता है बलकि बच्चा जो है अपने परिवेश से जुड़े कुछ अनुभवों को ले कर आता है उसके पास अपने परिवेश से जुड़े पहले के कुछ जानकारिया होती हैं पहले से उसके कुछ ज्ञान होते हैं और हमें उस ज्ञान का प्रिय से अनुभव दिये जाएं जिससे वे उन से जुड़ें उनके प्रती जागरुखों उनके महत्व को समझें और प्राकिर्तिक भौतिक सामाजिक तथा सांस्कृतिक एवं वर्तमान परियावर्णिये मुद्दों के प्रती समवेदन शील बने हमें शुरूबात बच्चे के स् सम्मिलित करना चाहिए और हम जो शुरूवात है वो बच्चे के निकटम परिवेश से करें तो यह सबसे सही होगा परियावरण अध्यान बच्चों को सिर्फ उनके परिवेश से ही नहीं परचित कराता बलकि उनके तथा परिवेश के आपसी संबंद को मजबूत बनाता ह इसमें विद्यार्थियों को सीधे जानकारी, परिभाशाएं तथा विवरण देने के स्थान पर हम कक्षा में ऐसी स्थितियों का निर्मान करें जिससे वे अपने ज्यान का स्रिजन स्वयम कर सकें और ज्यान के स्रिजन के लिए वे अपने परिवेश, अन्य बच्चों, बड़ों तथा अन्य महत्वपुन लोगों के साथ अंतहक्रिया करें, उनके साथ बातचीत करें, उनके साथ इंटरैक्शन करें, तो यह उत्तम होगा. परियावरण अध्याइन जो है, वह हमारे परिवेश, हम जिस वातावरण में रहते हैं, हम जहां रहते हैं, उससे संबंधित है. तो इसको सीखने के लिए बच्चों के संदर्भ में उपयुक्त बाल केंदित वातावरण तयार करना अत्यांत ही आवश्यक है. यानि कि जब बाल केंदित वातावरण होगा, बच्चे अपने आपको उससे संबंधित महसूस करेंगे और उसको सीख सकेंगे. सीखने की प्रक्रियाएं और वातावरण कक्षा के अनुसार होना चाहिए. कक्षा के अनुसार से आशे है कि बच्चा किस कक्षा का विद्यार्थी है या बच्चे की आयू क्या है? तो हम उसकी आयू के हिसाब से जो सीखने की प्रक्रियाएं हैं और जो कक्षा का वातावरण है उसके हिसाब से रखें. परियावरण अध्यान, विभिन सामाजिक मुद्दों और प्राकृतिक सरुकारों से वास्तविक जगत में सामना कर सकने के लिए प्रिष्ट भूमी तैयार करता है. अता आवश्यक है कि इस हेतु विद्यार्थी को खक्षा में ऐसे अनुभवों को प्रदान करें कि विद्यार्थी इन चुनातियों का सामना करने के लिए तैयार हो सकें. जब भी हम सीखने की स्थितियों का आयोजन करें तो इन स् अवलोकन करने, अभिव्यक्त करने, शर्चा करने, प्रश्ण करने, तर्क पुन्चिंतन करने, अपनी तरफ से ज्ञान में कुछ जोड़ने यानि की ज्ञान का स्रिजन करें तथा विशलेशन करने के अवसर शामिल हों जिन में एक से अधिक ज्ञानेंद्रियों का प्रयो करना चाहिए इसके लिए आवश्यक है कि कख्षा का वातावरण और प्रक्रियाएं समावेशी हूं इसका आशय यह है कि बच्चों की विजिताओं उनकी शमताओं संग्यानात्मक विकास सीखने की गती तरीके आदी को पोशिट करें साथ ही बच्चों की सक्रिय सहभागिता भी उनको पर्यावरण से जोडने के लिए आवश्यक है और बच्चों की सक्रिय सहभागिता सुनिश्यत करने के लिए यह आवश्यक है कि विद्यार्थी के उनके अपने अनुभाओं को प्रात्मिक्ता देते हुए उन्हें विद्या विद्याले किस छेत्र में है इसके आधार पर विद्यार्थियों को पर्यावरण से जोडने के लिए सिक्षकों और विद्यार्थियों द्वारा विद्याले के आसपास के हिस्सों में कुछ खोजी यात्राओं को आयूजित किया जा सकता है इसमें सिक्षक और विद्यार्थ या जो सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण है वह किस प्रकार का है और उसे देखें इससे बच्चे अपने आपको संबंदित महसूस करेंगे और उसको अपना हिस्सा समझेंगे और साथ ही पर्यावरण का हिस्सा बनेंगे तो शिक्षार्तियों आज के इस चर्चा के जो मुखी बिंदू रहे हैं वह उसमें हमने पर्यावरण के अर्थ को देखा है पर्यावरण और बच्चों की बीच के जो संबंद है उसकी बात की है पर्यावरण जो है विद्यार्थी को किस प्रकार से प्रभावित करता है इस परियावरण के प्रती बच्चों की समझ कैसी होती है कितनी समझ रखते हैं इसकी हमने बात की और साथ ही कक्षा कक्ष की परिश्थितियों में विद्यार्थी की समझ को हम सही दिशा में कैसे बढ़ा सकते हैं यानि कि इसमें हमने बात की कि विद्यार्थी के जो अपना वात आज के लिए इतना ही हम फिर से एक नई चर्चा में मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार